हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम अपने कंट्रोलर के से हम फोर्टनाइट गेम खेलने जा रहे हैं, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और जिस हम फ़ोन का इस्तेमाल करें पोको एक्स थ्री है। दोस्तों जो कंट्रोलर हम इस्तेमाल करें वह Claw Shoot Bluetooth wireless controller for mobile and PC के लिए है। इससे आप मोबाइल एंड पीसी दोनों में खेल सकते हैं। मोबाइल में आप ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करके इसमें गेम खेल सकते हैं, साथ में आप पीसी में इसे वायरलेस रिसीवर को कनेक्ट करके खेल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के हम वीडियो अपने शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने इसे जब पहली बार टेस्ट किया था तो ये बाय डिफ़ॉल्ट सपोर्ट नहीं करा था फोर्टनाइट को। इसका मैपिंग के थ्रू मैंने खेला था तो खेल पाया था, लेकिन जो मैंने आज इसे दोबारा कनेक्ट किया तो ये सपोर्ट कर रहा है कंट्रोलर को। तो, तो इसका किस वजह से कर रहा है, मैंने इसमें थोड़ी सेटिंग चेंज की है। अगर मैं सेटिंग पे जाऊं, ठीक है, यहाँ पे रहा सेटिंग पे गए हम और यह रहा कंट्रोलर का, उसे मैंने जेनरिक पे सिलेक्ट किया, तब जाके इसने इसको डिटेक्ट किया था। अगर आप इस पे करेंगे तो यानी बाय डिफ़ॉल्ट ये एक्सबॉक्स पे होता है, और तो ये एक्सबॉक्स का कंट्रोल करना तो आपको एक्सबॉक्स सेलेक्ट करना पड़ेगा। प्ले स्टेशन का तो प्ले स्टेशन पे, जेनरिक पे तो जेनरिक पे, जो कोई भी कंट्रोलर को सपोर्ट करे उसका अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो ये देखिए अब यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। हम अब एक्स दबाएंगे तो देखिए एक्स दबाने पे ये खुला आया। तो हमें बैटल वाले में खेलते हैं, हम ए करके वाई कर देते हैं प्ले, ठीक है। लेकिन जब मैंने इसको खेलने गया हूँ तो ये थोड़ा डिले कर रहा है, मतलब कि रिस्पॉन्स इतना अच्छा नहीं दे रहा है। लेकिन आप इसे मैपिंग के थ्रू खेलेंगे तो आपको रिस्पॉन्स काफ़ी बेहतरीन मिलता है। बटन सारे काम करने लेकिन काफ़ी डिले हो रही हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो स्टैंडर्ड मोड में आप खेल रहे हैं, जिसमें आपको सारे आइकॉन दिख जा रहा है यूज करने के लिए। तो ये मुझे थोड़ा दिक्कत लगा। अगर मैंने मैपिंग के थ्रू इसे खेला तो कोई दिक्कत नहीं, कोई डिले नहीं हो रहा था, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट इसके साथ खेलने गया हूँ तो ये काफ़ी रिस्पॉन्स डिले कर रहा है। तो अगर आप इसको बाय डिफ़ॉल्ट स्टैंडर्ड मोड में खेलना चाहते हैं विदाउट मैपिंग, तो आपको इसमें एक्स प्लस होम दबाना पड़ेगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्स प्लस होम। तो ये डायरेक्टली आपको स्टैंडर्ड मोड में सेट हो जाएगा। अगर मैपिंग करना चाहते तो ए प्लस होम दबाना पड़ेगा, साथ में वी थ्री एस का जो ऐप है इसका उसको ओपन करना पड़ेगा। <clears throat> तो आज की इस वीडियो में हम बाय डिफ़ॉल्ट जाएंगे, स्टैंडर्ड मोड में गेम खेलने की कोशिश करेंगे, देखते हैं लैग होता है कि नहीं होता है। काफ़ी टाइम लगा रहा है लॉगिन करने में, एक मिनट ले चुका है। <clears throat> वैसे तो ब्लूटूथ काफ़ी मुझे अच्छा लगा, जिससे आप मोबाइल एंड पीसी दोनों में खेल सकते हो। एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। हमारा अभी तक ओपन नहीं हो रहा है।
जल्दी से ओपन हो जा भाई, जल्दी से। Finally waiting for matching for connection. चलो हो चुका है, हम लॉगिन हो चुके हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कुछ खेल के इसमें। हो जल्दी से चलो लीजिए, हो चुका है। एक कहा है डिप्लॉय करने के लिए, वो हम बाद में देखते हैं। ये देखिए हम इसे पूरा ब्लूटूथ के थ्रू, कंट्रोल के थ्रू ही खेल रहे हैं। ये देखिए हमने एक किया, डिप्लॉय कर दिया। ये लीजिए हम नीचे जा रहे हैं। इसमें थोड़ा डिले हो रहा है स्टैंडर्ड मोड में खेलने पे, लेकिन आप इसे मैपिंग करके खेलिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होता है। ये देखिए अभी काम ही नहीं कर रहा है। ये देखिए कितना डिले हो रहा है। अब ये टेक्निकल इशू है या मेरे फ़ोन से कंपैटिबल नहीं है, ये समझ में आया, क्योंकि और गेम खेलता था उसमें स्टैंडर्ड मोड में कोई दिक्कत नहीं था। मैं एसफल्ट नाइन खेला उसके साथ कोई डिले नहीं होता है। माइनक्राफ्ट खेला था उसके साथ भी कोई दिक्कत नहीं हो रहा था, कोई डिले नहीं होता स्टैंडर्ड मोड के अंदर। इसके साथ क्यों दिक्कत है मुझे समझ में नहीं आ रहा। शायद ये कंट्रोलर, इस कंट्रोलर को इसके साथ कंपैटिबल इशू होगा या ये फ़ोन के साथ इशू है, क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहा। और जिस फ़ोन में खेला हूँ पोको एक्स थ्री है। ये देखिए वर्क ही नहीं कर रहा, देखिए कितना डिले कर रहा है। आप कह सकते हैं ये सपोर्ट कर रहा है, लेकिन अब इसमें टेक्निकल इशू है, क्या इशू है समझ में नहीं आ रहा। लीजिए फाइनली हम नीचे उतर आए हैं। हमने इसका साउंड थोड़ा कम कर रखा है, थोड़ा बढ़ा देते हैं ताकि आपको आवाज़ भी सुनाई देगा और आपको थोड़ा ब्राइटनेस दिख रहा होगा। ए से ये उछलता है और इस पे देखिए अभी हम करते हैं। ये लीजिए वर्क ही नहीं कर रहा है। थोड़ी देर के बाद वर्क करना स्टार्ट करेगा, इतना डिले हो रहा है। ये लीजिए मुझे समझ में नहीं आया किस, ये देखिए ब्लूटूथ काम तो कर रहा है लेकिन काफ़ी डिले दिखा रहा है। एक ये झंझट है, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों हो रहा है। अगर मैं टच से भी इसे खेलने जाऊँ तो सेम डिले होता है, टच से भी खेलने जाऊँ तो सेम डिले मिलता है, लेकिन अगर मैं बिना ब्लूटूथ के खेलने जाऊँ टच के थ्रू तो कोई डिले नहीं होता, या मैं इसे मैपिंग के थ्रू खेलने जाऊँ तो कोई डिले नहीं होता है। ऐसे में क्यों डिले हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है। जैसे गन पिक करना है, एक्स गन पिक कर लिया, अभी तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। और हम इसे गन स्विच करते हैं, ये देखिए गन स्विच कर सकते हैं, फायर करते हैं, ये देखिए वो एक गोली हमने ख़त्म कर दी है। अब तो काफ़ी सही चल रहा है, अभी डिले उतना कोई ख़ास दिखा नहीं रहा है। ये बिल्ट मोड भी आ गया, ये देखिए तेज़ी से हमने डिप्लॉय, ये देखिए आप बिल्ड कर सकते हैं। थोड़ा इसमें डिले हो रहा है, वो किस वजह से हो रहा है, हमारे नेट का इशू है कि जनरल आमतौर पर मैं जब खेलता हूँ तो इतना टच के साथ खेलता हूँ तो कोई डिले नहीं होता। देखिए मुझे समझ में नहीं आया किस बात का ये इशू है। ठीक है, एक दो बार मैं इसे और टेस्ट कर लूँगा तो मैं आपको बता पाऊँगा एग्जैक्ट कि क्या दिक्कत हो रही है हमारे साथ। अगर आपने इसे ख़रीदा हुआ है तो आपको सबसे पहले सेटिंग में जाके हम्म, तेरी की रुकिए, ओहो लीजिए, स्टार्ट को दबाएगा तो सेटिंग का ऑप्शन खुलाएगा और फिर ए दबाते हैं और उसके बाद ये लीजिए इससे अब बनाएंगे, एल बी से आप दबाइएगा तो इसमें आ जाएगा कॉम्बैक्ट है। इस ओल्ड स्कूल पे ही चलते हैं, अप्लाई कर लेते हैं। अब मुझे समझ में अभी तो फ़िलहाल ठीक ठाक चल रहा है। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा किस तरह का दिक्कत हो रहा है। अभी तो अच्छा खासा चल रहा है तो आप खेल सकते हैं, या मेरे फ़ोन के साथ एक कंपैटिबल इशू है क्या है, लेकिन आप इसको इसमें डिले मिलता है। अब मैं तीन चार दिन से खेल के देखूँ तभी मैं बता पाऊँगा कि ऐसी क्या दिक्कत हो रही है। तो अगर आप चाहते हैं ये ख़रीदना तो ख़रीद सकते हैं और ये सपोर्ट करता भी है जो आप देख चुके हैं, आसान आराम से सपोर्ट कर रहा है। अब या तो ये मेरे नेट का इशू हो सकता है जिसकी वजह से डिले हो रहा हो इतना, या ये फ़ोन का इशू हो सकता है जो इसे कंपैटिबल नहीं करता है इस गेम के लिए, क्योंकि मैं इस, इसी फ़ोन के साथ कई सारे गेम खेलनी है तो उसमें कंपैटिबल इशू नहीं होता, तो इस गेम के साथ है, ऐसा क्यों है तो समझ में नहीं आ रहा। तो देखते हैं तीन चार दिन खेल के। वीडियो काफ़ी बड़ी हो गई है तो उसके लिए सॉरी।
तो एक अच्छी बात है ये by default short by default standard mode में आपसे खेल सकते हैं, कोई मैपिंग करने की ज़रूरत नहीं है, जो एक अच्छी बात है। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो मिलते हैं, इसकी एक मैप, मैपिंग वीडियो भी लेकर आऊँगा मैं आप लोगों के लिए, ठीक है। अभी तो अच्छे खासा चल रहा है, जो एक अच्छी बात है। चलिए दोस्तों अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।